नमस्कार दोस्तों मैं हरी नाराइन कुमार आप सभी का बीस्टे उल्टिस में बहुत बहुत स्वागत है साथियों आज के इस वीडियो में मैं मुख पंत्री उद्यमी युजना जिसमें 10 लाख अधिकतम मिलता है उसका चैन परकेडिया के बारे में मैं बताऊंगा बहुत स इसमें खाता भी नहीं इस बार मांगा जा रहा है और इसमें जो फाइनल जो होता है प्रिंट होता है हाड कॉपी होता है वो कहीं भेजना भी होता है कि आए परकेडिया बताई तो यह चैन परकेडिया पर पूरी complete वीडियो है इसके बाद कोई वीडियो आपको देखने की कि आप सकता नहीं पड़ेगा तो पहले मैं एक जलक में बतादू कि चैन परक्रिया जिला वार लक्ष निरधारत किया गया है यानि हर जिला के अधार पर आपको किस चिला में कौन सा उधोग प्रोजेक्ट लागू होगा वह भी महां पर डिसाइड किया गया है और यह कॉमन सकता लागfon एक बात है की कम्प्यूट राइज रेंडॉमाइजेशन सिस्टम से यानि लोटरी सिस्टम से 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 सकूरूरिटनी की बात किया जाये तो मुख्याले अस्तर पर सकूरूरिटनी होगा आपको बहुत साल अभी भी कर रहे हें कि सारी स्कूरूरिटनी freshman year को तो और यह रासी तीन किस्ट में मिलेगा और परसिक्षन कितने बार होगा तो परसिक्षन दो टाइम होगा दो चरण में होगा यानि पहला किस्ट मिलने से पहले दूसरा किस्ट मिलने से पहले ठीक है तो एक जलक यह मैंने आपको बताया इसके बाद मैं बता दूं कि यहां पर पॉइंट भाई यहां पे बताया जा रहा है कि मुख मंत्री उद्यमी रोजना अंतरगत आबेदन करने यह चैन पर के लिए के बारे में बताया है जो मैंने अभी बताया है सेम तो सेम वही बात है आपको आबेदन करने के लिए यह ओफिसल वेफसाइट है इसके माधियम से आप आउनलाइन कर सकते हैं कि इसके बाद यहां पर बताया जा रहा है कि दूसरा पॉइंट आप देखें तो जीला बार निर्धारित लक्ष के अनुरूप आवेदनों का प्राद्वांभिक रूप से चैन किया जाएगा यानि यह जीला बार होगा इसके बाद मैं बता दूं कि आपको तीसरा पॉइ कैसे किया जाता है कैसे होता है रेड़ाजेशन में उसके बारे में मैंने दो वीडियो डाला है और यूटूब पर ट्रेंडिंग में जा रहा है बहुत अच्छा का सा रेंक में हैं यहां पर बताया जा रहा है कि अब स्कूरूटनी के बाद किया जाए चौथा नंबर यह प्रावमभिक रूप से चैनित आवेद यहां पर आवेदनु की मुख्याले अर्स्तर पर इस्कूरूटनी किया जाएगा देखिए यहां पर किलियर किया आवेदनु की तो इसमें आपको हार्ड कोपी लेकर कहीं भी जाने किया आप सकता नहीं है जो आपने आवेदन दिय है बसकान में तिल रखे सोजाएए अज कब जागना है तो जब आपको लॉट्री सिस्टम होगा रेंडोमाजेशन होगा तो कब होगा यह भी मैंने जो लॉट्री वाला सिस्टम है उसमें मैंने डिस्कस कर दिया है हलांकि अभी एक जुलाई अन्तिति है आउनलाइन आवे नितिश मिश्रासर जो धोग मंत्रिय हैं उनसे परमिशन लेगा उनका जो उस दिन टाइम है या नहीं है तो फुर्षत में रहेगा तभी तो इसके लिए दो से तिन या एक सब्ता मैक्सिमुम हो जाएगा रेंडोमाजेशन सिस्टम जब से लाया गया है बस दो से तिन दि कि यह था ना वसूसी को देखेगा उसमें देखेगा कि कौन-कौन दस्ताबेज आपने दिया है सही दिया है यह नहीं दिया है साफ सुत्रा है यह नहीं है कि धुंदला दिखाई दे रहा है अगर धुंदला भी दिखा जयता है तो उसका एक ड्राप्ट को कट्टोरी में जाल के अंतिम रूप से एक मौका आपको देता है इसलिए घबराने के कोई बात नहीं है और यहां पर देखा जाएं पांच नमबर स्कुरूटनी के उपरांत वांचित कागजात के अधर पर योग पाये गए आब यह को का अंतिम रूप से चैन किया जाएगा तो यह जो बत मालं कि मेरे जगह यहां पर जो लोग कराएं हैं मैं एक एक जब तक आपका फोटो साफ नहीं होता है मैं दोबारा मंग बाता हूं तो यह मेरे यहां जो फॉर्म डलबाता है उसका स्कूरूटनी तो दो बार तिन बार हो जाता क्योंकि आप खुद देखिए फिर हमको गया तो उच्छंट नहीं सकता है इतना सीओर है और नोट यहां पर देखा जाएं दो नंबर देखिए नोट नोट बहुत अच्छा होता है नोट से भेट कराते हैं आपको यहां पर बतायागा है कि आबेदक उसी जीले में अपने परियोजना को अस्थापित करेंगे जि है लगे का जो माएके है यानि माता जी पिता जी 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 का घर जमय में जिला में है और उनका जो सादर होकर क्या है मधूबटानी है द्यान दिज्वाइब जाह रहे हैं कि जमूई में ही जमूई में ही अपना जो प्रोजेक्ट हैं लगाएं ऐसा हो सकता है गया तो यहां पर किया गया है कि आबेदक उसी जीले में परियोजना को अस्थापित करेंगे जीस जीले का अस्थाई निवासी है तो निवास या तो आप क्या करो कि निवास परमान पतु जो है जहां उनका जम धर्थी लेडिज का वहां के बना लेजिए अगर क्योंकि यहां पर पती यहां चलाया मधुवनी में तो मधुवनी में जो पती चलाया जैसे जमुई है जमुई है ना तो जमुई में माता पिता यहां रहती है माता पिता रहती है ठीक है और एक है मधुवनी यहां के लिए मधुवनी मधुवनी में हसबैंड जो पती ह वह यहां रहते हैं और आपका मुन क्या है कि जमुई करना निवास पर्मान पत होना चाहिए तो इसा पर ढूँब होजता है तो यहां पर थोड़ा बनाने में आपको दिकत हो जाएगा क्योंकि तब यहां पर करना चाहते हैं तो हस्वेन का नहीं करना पड़ेगा आपको सारा चेज आपको जो देना पड़ेगा पिता के नाम से ही तब होगा नहीं तो हस्वेन के नाम से लगाईएगा तो जाती रिजेक्ट करेगा वहां पे जाती तो खैर आपको बनेगा पिता के नाम से ही बनेगा लेडिज का क्या तो पिता के नाम से बनेगा और निवा यहां पर पिता को यहां से बन जाएगा और निवास पती यहां से बन जाएगा है यह समझ में आपको आया होगा नहीं तो वीडियो को कर लिजेगा तो यह उनके कहना है के इन्स नंबर आपका रद कर दियाएगा ने तो दिकत हो जैगा हसना आरे पास करते समय कि परयोजना का चैन सब्धानी पूरव करें परयोजना कुछ लो के अंदुनारें डाल रहे हैं कि चलो भाई कोई डाल देते हैं मेरा स्वेक्षान नाम आ जाना चाहिए लेकिन यहां किलर किया हुआ ऐसे हैं कि एक बार परियोजना चेन के उपरान उसमें परिवर्तन नहीं किया जाएगा तो इस में पर योजना में यह यहिए नहीं हो रहा है एक यह प्रियोजना अगर किया जाए तो पूरे बिहार में खाई नोटबुक फैक्टरी अगर लगा लगा तो नहीं तो रेडिमेड बस्त हो जाएंगा तो इसलिए बैलेंस करने के लिए गोवर्मेंट ऐसा की है कि परियोजना आपको जो है ना अलग-अलग सभी परियोजना को बै यह झाया जाएं ताकि ऐसे में वहार का डिवरभ होगा समझें नहीं तो यह परियोजना ज्यादा मात्रा में हो जाएगा तो आपर मार्केटिंग बैच नहीं कोई खरीदने बिक्त हो जाएगा यह परिसानी आएगी तो यह देख लिड़ जएगा और पूरियोजना जो च करना ही नहीं चाह रहे हैं तो बाद में प्रूब्रम आएगी तो यह सब ध्यान में आपको रखते हुए तब प्रियुजना का चैन करें ओके अब देखा जाएं और यह तो है कि अधिकतर दस लाक मिलेगा किसी किसी में छे लाक साथ लाक सारे आठ लाक यह सब प्रजेक्ट क OBC वाले हैं BC2 है ना विस्टी को देना परेगा और एक जेनरल जेनरल वाले को देना परेगा एक परतिसत भी आज है और देखा जाएं इसमें इहां देखा जाएं मोडल जो डिपी यार है कि आनू कूर होगा पुर्ज गयों तो से यह प्रिवसाइट ना उसमें मोडल है वह उसमें भल92 जितने समान आएगा उसमें 25 अपने मन से कर सकते हैं कि देखिए सवंदीर पॉंडिक सर के द्वारा बताया गया कि परसिक्षन दो चर्णों में होगा पहला चरण एक सब्ता के चैन के बाद होगा दूसरा पहली किस्त के बितरन से पहले हैं इसकी सुचना इमेल पर दे जाएगी इमेल चेक करते रहे हैं तो ये है कि मैंने आपको बताया के परसिक्ष्षन में होगा पहला चर्ण होगा मेरा यह मानना है कि हम एकदम सिंपली बतात है पहला किस्त मिलने से और दूसरा किस्त मिलने से समझें और जो लोग अंतिम रूप से चैन होगा स्कूरूटनी होगा स्कूरूटनी के बाद जिनका कागजात सभी सभी चीज़ सही रहेंगे कैटेगोरी दिखा जाएगा जैसे बहुत सारा लोग क्या करते हैं कि यह से लोग को इसमें रिजेक्ट किया जाएगा जब आगर आपका सेलेक्टन हो जाता है तो उसके बाद ही आपका पर्थम चैनल में च्छा दिवसे परसिचन करा जाएगा इसकी सूचना आपको फोन किया जाएगा और इसमें खूद से आपको इमेल आइडिया को चेक्रते सुचना दिया जाएगा या तो खूद मैसेज के माधियम से किया जाएगा वाट्सअप के मैंदम से किया जाएगा या तो आपको खूद से कौल करके किया जाएगा इसलिए परिसान ना रहे हैं पूरे पूर्षिस में आपको डेर से दूसाल लग जाएगा समझे कैसे खिरक और इसमें जो बताया जा रहा है की माल लेते हैं कि किसी कारणरबस स्सेज का आगर माल लेते हैं कि आपका पहलला फेज हुआ दूसरा फेज muut तीसरा फेज़ हुआ अगर आपने उसमें पाटिसिपेट ना करें तो यह यह बताया जा रहा कि अभी अर्थियों को पर्थम चर्ण के भाग लेने है तो प्रसिक्षन के दौरवरा परदान किया गया यह कि आपका प्रसिक्षन के आपको लिस्ट आगे परसारिट- पर बैठाने का क्या बाद मिलेगा तो इसलिए अनतिम रूप से अगर जो प्रस्चिछन संश्थान से आप काल जाता है तभी आप लोग प्रस्टिक लिए जाएंगे जिनका और दो आपको नहीं जाय को मनें आपको कर नहीं और हो सकता है किसे जाम नहीं कि तो चुरो भाई दूसरका में दूसरका में वही तब अंतिम लूप से आपको दो बार आपको मोगा मिला आपने प्रस्क्राइब नहीं किया ना करकर रह जाएगा नहीं होगा और नया अबेदन भी आगे नहीं कर पाएंगे क्योंकि करने जाएंगे तो आपने बहले ही फैनल अगर पर्थम चर्ण के प्रसिक्षन के उपरांत अबेदक के काई के नाम से करेंट अकाउंट में पर्थम किसकी रासी जो है आर्टी जियस या एनी अप्टी के माध्यम से किया जाएगा और यह जो है तीन से चार दिन या एक साफ़ता का समय लग सकता है है और आई-म्प रियस होता ना इमिड्येट आप डाले अभी चलाएए ओंने तरही को लोग को हमालें रहता है कि एकडिमेंट जाता है तो का पहले चलाए हो मिति इसमें फिसbajता है लोग मिरन है मेरनी मिरन है और कम से कम साथ दिन है करना है और यही पर मैं एक मैंसर कर दों कि जब इस बार आप अभेदन करने जाएंगा तो फर्म के नाम से करेंट एकाउंट अभी नहीं मांग रहा है क्योंकि आपके पास फर्म के नाम से करेंट एकाउंट होगा नहीं तो इसलिए जब करेंट एकाउंट खुलाने जाएंगा तो ज ही से बाद ही आम करेंट एकाउन फृर्म के नाम से दुकान के नाम से के नाम से प्र muj 서 उसके नाम से फन के नाम से खुला करके देना पड़ेगा इससे बढ़िया मैं क्या समझाओं अप लोगों इसके बाद है कि यह देखा जाएं जो रासी है पहला किस्तर आपको डिर लग मिलेगा उसको खर्च कैसे करना है तो इनका काना है कि आप जो बीजली करेंक्शन या ज यह सब करना पड़ेगा समस्कार मैं हूं हरी नरायन कुमार अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां हमें सबस्क्राइब और फोलो करना ना भूले ताकि आप इस पर करके कोई भी वीडियो मिस ना करें तो जोड़िये हमारे स अब करेंगे तो यह यह यहां पर मेरा लोग भी लग रहे है